Hello everyone, welcome to my channel Sony Fashion. आज के वीडियो में आप Velvet के कपड़े से nightsuit की cutting और stitching करना सीखेंगे। तो इसकी स्क्रीन पे मैंने मेज़रमेंट्स आपको दे दिए हैं, तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने सवा एक मीटर Velvet का कपड़ा लिया है। तो सबसे पहले यहाँ पर कपड़े को मैंने डबल फोल्ड में करके बिछा लिया है और ये मेरे कपड़े की किनारे वाली साइड है और ये मेरे कपड़े की विड्थ वाली साइड है। और यहाँ पर कपड़े को डबल फोल्ड में करने के बाद मेरे कपड़े की जो चौड़ाई है वो है बारह इंच। अब इसके बाद हम लंबाई का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने nightsuit की लंबाई ली है सत्ताईस इंच और ऊपर से हमारा हाफ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन में जाएगा। तो यहाँ पर मैं लंबाई ले लूँगी इसकी साढ़े सत्ताईस इंच। तो यहाँ पर मैंने साढ़े सत्ताईस इंच पे मार्क कर लिया है और उसके बाद दो इंच एक्स्ट्रा मैं यहाँ पर फोल्डिंग के लिए ले रही हूँ और साढ़े उनतीस इंच में मैंने एक निशान और लगा लिया है। अब इसके बाद आगे से भी हमें इसी तरह से साढ़े सत्ताईस और साढ़े उनतीस इंच पर एक मार्क कर लेना है। अब इसके बाद हमें स्ट्रेट इस तरह से एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है दोनों पे। और यहाँ पे जो हमने निशान लगाया है यहाँ से हम अब इसकी cutting कर लेंगे और बाकी के कपड़े को हम साइड कर लेंगे। तो यहाँ पर इस तरह से मैंने इसकी cutting कर ली है। अब इसके बाद हम इसके लिए तीरे और आर्म होल का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर मैं कॉलर नेक बना रही हूँ, तो यहाँ पर मैं इसका तीरा लूँगी आठ इंच और जितना मैंने तीरा लिया है उतना ही मैं आर्म होल भी ले लूँगी। अब आर्म होल के लिए भी मैं आठ इंच पे मार्क कर लूँगी। अब इसके बाद हमें इस तरह से एक सीधी लाइन जोड़ लेनी है ऊपर तक और यहाँ से हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है आगे तक। अब इसके बाद हम करेंगे चेस्ट का वन फोर्थ। तो यहाँ पर मेरी चेस्ट है थर्टी एट इंच, तो थर्टी एट को चार से डिवाइड करेंगे तो आता है मेरा साढ़े नौ इंच। और यहाँ पर मैं हाफ इंच ले रही हूँ लूजिंग का, तो दस इंच पे मैं यहाँ पे मार्क कर लूँगी चेस्ट के लिए और दो इंच आगे से मैं ले लूँगी मार्जिन के लिए। अब इसके बाद शोल्डर से करीब साढ़े चौदह इंच पे मैं मार्क कर लूँगी कमर के लिए। तो यहाँ पर मेरी कमर है तैंतीस इंच, तो तैंतीस को चार से डिवाइड करने पे आता है मेरा सवा आठ इंच और उसमें हाफ इंच हम लूजिंग का लेंगे और दो इंच आगे से हम एक्स्ट्रा मार्जिन का ले लेंगे। अब इसके बाद हम हिप के लिए निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर मेरी हिप है चालीस इंच, तो चालीस को चार से डिवाइड करेंगे तो आता है हमारा दस इंच। उसमें हम हाफ इंच लूजिंग का ऐड करेंगे। साढ़े दस इंच पे मैंने यहाँ पर मार्क कर लिया है, दो इंच आगे से मैंने एक्स्ट्रा मार्जिन का ले लिया है। अब इसके बाद इन सभी निशानों को हमें इस तरह से मिला लेना है। तो यहाँ पर मैंने इन सभी निशानों को मिला लिया है। अब इसके बाद हम आर्म होल के लिए निशान लगाएंगे। तो चेस्ट के निशान से हमें ऊपर की तरफ इस तरह से गोलाई करते हुए बैक आर्म होल की शेप दे देनी है इस तरह से।
तो यहाँ पर मैंने बैक आर्म होल की शेप दे दी है। अब इसके बाद हम गले की चौड़ाई का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने गले की चौड़ाई ले ली है तीन इंच। अब इसके बाद यहाँ से हमें हाफ इंच शोल्डर को डाउन कर लेना है, जहाँ से हमने चौक का निशान लगाया है। इस तरह से मैंने हाफ इंच शोल्डर को डाउन कर दिया है। अब इसके बाद नेक की डीपनेस मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक इंच और यहाँ से अब हमें नेक की इस तरह से शेप दे देनी है। तो यहाँ पर मेरी मार्किंग हो गई है। अब इसके बाद हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने बैक वाले पार्ट की कटिंग कर ली है। अब इसके बाद हम इसके फ्रंट वाले पार्ट की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर कपड़े को मैंने डबल फोल्ड में करके बिछा लिया है और कपड़े की जो ओपन वाली साइड है वो मेरी तरफ है। अब इसके बाद यहाँ से हमें करीब साढ़े चार इंच पर निशान लगा लेना है और अब इसके बाद इन सभी निशानों को इस तरह से मिला लेंगे, स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे यहाँ से। और अब इसके बाद जो हमने बैक वाले पार्ट की कटिंग करी थी उसके ऊपर हम रख लेंगे और साइड साइड से हमें सबसे पहले इसकी कटिंग कर लेनी है। और अब इसके बाद हम गले के लिए निशान लगाएंगे। तो गले की चौड़ाई यहाँ पर मैं ले रही हूँ तीन इंच और लंबाई मैं ले रही हूँ यहाँ पर साढ़े तीन इंच। अब इसके बाद इस तरह से हम एक बॉक्स ड्रॉ कर लेंगे और बॉक्स ड्रॉ करने के बाद हमें नेक की शेप देनी है इस तरह से। और अब यहाँ से जो हमने चौक का निशान लगाया है सीधा सीधा वहाँ से हम कपड़े को फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद हम नेक की करेंगे कटिंग। और नेक की कटिंग के बाद हमें कपड़े को हाफ इंच बाहर निकालना है प्लैकेट के लिए। तो इस तरह से हाफ इंच मैंने कपड़े को बाहर की तरफ रख लिया है। अब अंदर से जो कपड़ा हमारा गले का जो है वो बाहर आ रहा है इसकी हम कटिंग करेंगे। तो इस तरह से पहले चौक से निशान लगा लेंगे और इसके बाद एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने कटिंग कर ली है। अब इसके बाद हमें इस तरह से एक पार्ट को अलग कर लेना है इसमें से और एक पार्ट को अब हम यहाँ पर रख लेंगे। और इसके बाद यहाँ से जो कपड़ा है हमारा इसको फोल्ड करते हुए इस पर एक सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इस पर सिलाई लगा ली है। और अब इसके बाद हमने यहाँ पर चौक से निशान लगाना है हाफ इंच के मार्जिन से। तो यहाँ से हमने कपड़े को फोल्ड कर लेना है इस तरह से। और अब इसके बाद हम यहाँ पर गले की तरफ निशान लगाएंगे। तो गले की तरफ मैं यहाँ पर ढाई इंच पर एक निशान लगा रही हूँ। और निशान लगाने के बाद अब हमें यहाँ पर करीब हाफ इंच के मार्जिन से चौक से एक निशान लगाना है और इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। तो जहाँ पर मैंने चौक से निशान लगाया है उसके ऊपर ऊपर हम सिलाई लगाते हुए जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने एक सिंगल सिलाई लगा ली है, इसके ऊपर आपने डबल सिलाई भी लगा लेनी है।
तो यहाँ पर मैंने इस पर डबल सिलाई लगा ली है और इसी तरह से मैंने दूसरे वाले को भी सिलाई लगा के रेडी कर लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, मैंने दोनों पे सिलाई लगा ली है। अब इसके बाद हमें इसके कोने पर इस तरह से कट लगाने हैं। तो मैंने दोनों पे कट लगा लिया है और कट लगाने के बाद इस तरह से हमें इसको राइट साइड पे टर्न कर लेना है। और राइट साइड में टर्न करने के बाद हमें इसमें एक फुट के मार्जिन से पूरे पर सिलाई लगानी है गले की तरफ। तो नीचे से लेके हमें ऊपर गले की तरफ इस पर सिलाई लगाना है। तो ऊपर से मैं यहाँ पर सिलाई लगाना शुरू कर रही हूँ और एक फुट के मार्जिन से यहाँ पर मैं पूरे में सीधी सीधी एक सिलाई लगा लूँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली है। अब सेम इसी तरह से हमें दूसरे वाले पार्ट पे भी सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पर मैंने दोनों पार्ट को रेडी कर लिया है सिलाई लगा के और इस तरह से हमारा नेक रेडी हो गया है। अब इसके बाद जो हमारा बैक वाला पोर्शन है उसको हम ले लेंगे यहाँ पर और अब हम इसके बाद इसके तीरे जॉइंट करेंगे। तो यहाँ पर इस तरह से दोनों शोल्डर को आपस में हमें एक दूसरे के ऊपर रख लेना है। तो सीधी वाली साइड के ऊपर सीधी वाली साइड को मैंने रख लिया है और इस तरह से अब हम इसके तीरे जॉइंट करेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर इस पर डबल सिलाई लगा ली है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने दोनों तीरे जॉइंट कर लिए हैं और तीरे जॉइंट करने के बाद अब हमें इसमें कॉलर लगानी है। तो कॉलर लगाने के लिए हम गले का राउंड नाप कर देखेंगे। तो इस तरह से दोनों को हमें आपस में इस तरह से मिला लेना है और यहाँ से अब हम गले का राउंड नाप कर देख लेंगे। तो जहाँ पर सिलाई का मेरा एंड हो रहा है वहाँ से मैं इंची टेप से इसे नाप लूँगी। तो इस तरह से ये मेरे गले का जो राउंड है वो आ रहा है सिंगल में सेवन इंच, तो डबल में ये मेरा फोर्टीन इंच होगा। तो अब यहाँ पर मैंने कॉलर के लिए जो बचा हुआ कपड़ा था उसे ले लिया है और यहाँ पर मैंने इसे फोर फोल्ड कर लिया है। और फोर फोल्ड में करने के बाद इसकी जो चौड़ाई है कपड़े की वो आ रही है मेरी नौ इंच और इसकी जो लंबाई आपने रखनी है वो कम से कम हमें पाँच इंच रखनी है इसकी। तो ये मेरी पाँच इंच से ज़्यादा है। अब इसके बाद हमें कपड़े की जो बंद वाली साइड है वहाँ से ऊपर की तरफ एक निशान लगाना है एक इंच पे। और अब इसके बाद जो हमारे कॉलर की लंबाई है उसका निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर मेरे कॉलर का जो नाप है सेवन इंच आ रहा था, तो साढ़े सात इंच पे यहाँ मार्क कर लूँगी मैं। हाफ इंच एक्स्ट्रा हमें लेके चलना है। और उसके बाद इन दोनों निशानों को इस तरह से हमें मिला लेना है। तो यहाँ पर हमें कॉलर की हल्की सी कर्व शेप देनी है। अब इसके बाद गले की जो हमें लंबाई रखनी है कॉलर की वो रखेंगे हम चार इंच। तो इस तरह से हर चार इंच पे मैंने मार्क कर लिया है और ऊपर की तरफ से भी अब हम साढ़े सात इंच पे मार्क करेंगे।
तो यहाँ पर साढ़े सात इंच पे मैंने मार्क कर लिया है। अब सीधा सीधा इस तरह से हमें एक लाइन ड्रॉ करनी है और अब आगे से हमें यहाँ पर एक इंच मार्क करना है आगे की तरफ। और अब यहाँ से भी हम चार इंच पर निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैं हल्का सा कॉलर में कोने बाहर कर रही हूँ। अब इसके बाद हमें इस तरह से हमें निशानों को मिला लेना है और निशानों को मिलाने के बाद अब हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो यहाँ पर मेरे कॉलर की कटिंग हो गई है। अब इसके बाद हमें कपड़े को इस तरह से ओपन कर लेना है और यहाँ से हमें नीचे की तरफ से करीब हाफ हाफ इंच कपड़े को इस तरह से फोल्ड करते हुए चौक से हमें निशान लगा लेना है। तो पूरे कपड़े पर इस तरह से मैं हाफ इंच के मार्जिन में एक निशान लगा लूँगी और इसी निशान के ऊपर ऊपर हमें सिलाई लगाते हुए जाना है। तो यहाँ पर मैंने पूरे कॉलर के ऊपर सिलाई लगा ली है। अब इसके बाद हम इसे सीधी साइड टर्न कर लेंगे। तो यहाँ पर इस तरह से कॉलर को मैंने सीधी साइड टर्न कर लिया है और सीधी साइड टर्न करने के बाद ये जो हमने कपड़ा फोल्ड किया था हाफ इंच का, उस पर हम हम एक सिलाई लगा लेंगे। तो सिलाई लगने से ये हमारा कॉलर लगने के वक्त कपड़ा मुड़ेगा नहीं और आसानी से लग जाएगा। तो इस तरह से मैंने इसके ऊपर सिलाई लगा ली है। अब इसके बाद हम कॉलर पे सेंटर का निशान लगाएंगे। तो इस तरह से मैंने बीच में से फोल्ड कर लिया है और चौक से एक सेंटर पे निशान लगा लिया है। अब सेम इसी तरह से हमें बैक वाले गले के ऊपर भी सेंटर का निशान कर लेना है। तो इस तरह से बीच में से फोल्ड करेंगे और चौक से निशान लगा लेंगे। और उसके बाद सेंटर वाले निशान के ऊपर हमें कॉलर के सेंटर वाले निशान को इस तरह से मिलाकर रख लेना है और सेंटर से अब हम यहाँ पर सिलाई लगाना शुरू करेंगे। तो सेंटर से कॉलर लगाने पे हमारा कॉलर काफ़ी फिनिशिंग के साथ लग जाता है। तो यहाँ पर एक तरफ मैंने इस तरह से सिलाई लगा ली है। अब इसी तरह से हमें दूसरी तरफ भी सेंटर की तरफ से कॉलर को लगा लेना है। तो दूसरी तरफ भी मैंने इस तरह से सिलाई लगा ली है। अब इसके बाद ये जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा बाहर की तरफ आ रहा है उसे हम अंदर की साइड कर लेंगे और ऊपर से हमें कॉलर को स्टिच करते हुए जाना है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे अंदर की तरफ मैंने फोल्ड कर लिया है और ऊपर से हमें कॉलर पे इस तरह से एक सिलाई लगानी है। और अब इसके बाद यहाँ से हमें एक फुट के मार्जिन से सिलाई लगाना है पूरे कॉलर के ऊपर।
तो यहाँ पर मैंने पूरे कॉलर के ऊपर एक फुट के मार्जिन से सिलाई लगा ली है। अब इसके बाद यहाँ पर मैंने अपने कॉलर को सेट करके रख लिया है और यहाँ पर जो मेरे कॉलर की लंबाई है फ्रंट से वो आ रही है सेवन इंच। तो आपको अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर लंबाई ले लेनी है। अब इसके बाद इसमें हम फिटिंग की सिलाई लगाएंगे और फिटिंग लगाने के बाद नीचे से हमें कपड़े को फोल्ड करना है। तो यहाँ पर इस तरह से मैंने इस पर फिटिंग की सिलाई लगा ली है और फिटिंग की सिलाई के बाद यहाँ पर मैंने कपड़े को नीचे से फोल्ड कर लिया है। अब इसके बाद इसमें हम फ्रंट आर्म होल की शेप देंगे। तो शुरू में हमने यहाँ पर शेप नहीं दी थी, तो अब हम यहाँ पर हम फ्रंट आर्म होल की गोलाई कर लेंगे और अब हम इसको दूसरी साइड पे भी इसी तरह से लगा लेंगे। तो यहाँ पर आपने इस तरह से दूसरी साइड भी निशान को लगा लेना है। और अब इसके बाद हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर ली है। अब इसके बाद हम स्लीव्स रेडी करेंगे। तो यहाँ पर स्लीव की कटिंग करेंगे। तो स्लीव के लिए यहाँ पर कपड़े को मैंने फोर फोल्ड करके बिछा लिया है और इसकी जो लंबाई है वो है मेरी साढ़े तेईस इंच। तो यहाँ पर मैंने इसको रेडी करना है बाईस इंच का। तो एक इंच नीचे से मैंने फोल्डिंग के लिए लिया है और हाफ इंच मैंने यहाँ पर मार्जिन का ले लिया है। और अब इसके बाद यहाँ पर जो मेरा आर्म होल है शर्ट का उसे ले लेंगे यहाँ पर और कपड़े को इस तरह से हम नाप कर देखेंगे। तो जहाँ तक मेरा ये आर्म होल आ रहा है वहाँ तक मैं चौक से निशान लगा लूँगी। और अब इसके बाद चौक के निशान से हमें अंदर की तरफ एक तीन इंच पर निशान लगाना है और अब यहाँ से हमें सेंटर कर लेना है। तो इस तरह से मैंने सेंटर कर लिया। अब इसके बाद हमें डाउन में एक तीन इंच पर निशान लगाना है और अब यहाँ से हम स्लीव की शेप देंगे। तो यहाँ पर इस तरह से मैंने स्लीव की शेप दे दी है। अब यहाँ से हमें करीब एक इंच के गैप में फ्रंट वाले आर्म होल की गोलाई करनी है। और अब इसके बाद मोरी के लिए निशान लगाएंगे। तो मोरी यहाँ पर मैं ले रही हूँ पाँच इंच और डेढ़ इंच आगे से मैं ले रही हूँ एक्स्ट्रा मार्जिन का। और अब इसके बाद हमें इन दोनों निशानों को मिला लेना है। तो निशान मेरा यहाँ पर स्लीव का लग गया है। अब इसके बाद हमें इसकी कटिंग करनी है। अब इसके बाद जो हमारे ऊपर की दो लेयर है इसकी हम कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर मेरे स्लीव की कटिंग हो गई है। अब इसके बाद इसमें से हम एक पार्ट को अलग कर लेंगे और एक पार्ट को हम यहाँ पर रख लेंगे। और अब सबसे पहले हमें इस पर मोरी को फोल्ड करना है। तो मोरी के लिए यहाँ पर मैंने एक इंच का कपड़ा लिया था एक्स्ट्रा, तो हम एक इंच को इस तरह से फोल्ड करेंगे और सबसे पहले इस पर एक सिलाई लगाएंगे और सिलाई लगाने के बाद इस पर हम फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने दोनों स्लीव्स को रेडी कर लिया है।
और अब इसके बाद हमें इसको अपने टॉप पार्ट के साथ अटैच कर लेना है और अटैच करने के बाद इसमें हम कुछ बटन्स लगाएंगे। तो यहाँ पर आप अपनी मर्ज़ी के अकॉर्डिंग कोई भी बटन्स लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसके दोनों स्लीव अटैच कर लिए हैं और बटन्स भी लगा लिए हैं और सिलने के बाद इसका कुछ इस तरह से लुक आएगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की मेरी वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.